Hello guys, welcome back to CEP Classes। और आज का वीडियो इनफैक्ट मैं बोलूँगा कि आज से हम लोग आपके साथ क्वेश्चन पेपर्स डिस्कस करना शुरू करेंगे, जिसमें आपको बताने वाला हूँ प्रीवियस ईयर में पेपर कैसा आता है और इस बार आपके पेपर का फॉर्मेट क्या होने वाला है। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की भी सीरीज़ हम लोग अब धीरे धीरे करके स्टार्ट कर रहे हैं। तो प्रीवियस ईयर के पेपर्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दोनों के बारे में आपको रेगुलर वीडियोज़ अपने चैनल के थ्रू अब हम लोग आपको देते रहेंगे, ताकि आपके एग्जाम्स जो कि अब बहुत करीब हैं उनकी प्रिपरेशन में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिले। तो उसी में आज का जो वीडियो है वो मैं आपको बताने वाला हूँ financial accounting, जो कि बीकॉम के अंदर एक सब्जेक्ट आता है, उसका पेपर मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ, किस तरह का पेपर आता है, किस तरीके के क्वेश्चंस आप पूछे जाते हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, और चैनल पर नए हैं जल्दी से कर लेना सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और TELEGRAM चैनल पर भी हमारा चैनल है, आप वहाँ पर आकर डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, हमें वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर मैं रेगुलर अपडेट आपको देता रहता हूँ। और ये जो पेपर मैं आपके साथ आज डिस्कस करने वाला हूँ, इसको भी मैं TELEGRAM चैनल पे, आ, डाल दूंगा, इसकी पीडीएफ मैं अपलोड कर दूंगा, वहाँ जाकर आप इसे डाउनलोड, अ, कर सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए ये पेपर है बीकॉम का financial accounting का, ठीक है। सबसे पहली चीज़, इस पेपर में ना दो पार्ट हैं। तो आपका जो पेपर का टाइमिंग है टोटल मिलाकर ये पूरा पेपर आपका तीन घंटे का रहेगा। पार्ट ए के लिए मिलेंगे आपको दो घंटे तीस मिनट, यानी कि ढाई घंटे पार्ट ए के लिए मिल रहा है, और बाकी जो आधा घंटा मिलेगा वो मिलेगा आपको पार्ट बी के लिए। पार्ट ए की जो मार्किंग है वो है 55 मार्क्स की, और पार्ट बी जो है वो है आपका 20 नंबर का, यानी कि टोटल मिलाकर आपका जो पेपर है वो होगा ये 75 मार्क्स का, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आपको जो देखनी है इसके अंदर, सारे क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं, क्योंकि ये पे, पेपर जो है ये न्यूमेरिकल बेस्ड है, प्रैक्टिकल बेस्ड पेपर है, तो इसमें वर्किंग भी होगी डेफिनेटली, वो आपके आंसर का पार्ट होनी चाहिए। आपको अपने आंसर के नीचे वो चीज़ शो करनी है। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन है इंस्ट्रक्शंस में, आंसर आप अपने इंग्लिश में या हिंदी में किसी भी मीडियम में लिख सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपने पहले हिंदी मीडियम चूज़ कर रहा है तब भी आप अपने आंसर को इंग्लिश मीडियम में लिख सकते हो, मगर पूरे पेपर में आपको एक ही मीडियम फॉलो करना है। और देखिए यहाँ पर एक और चीज़ मेंशन है, सिंपल कैलकुलेटर इज अलाउड, क्योंकि ये न्यूमेरिकल होता है सब्जेक्ट financial accounting, तो यहाँ पर आपके लिए सिंपल कैलकुलेटर भी अलाउड है, ठीक है। चलिए अब अब अच्छा यहाँ पर एक चीज़ और देखिए आप, आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा ना वो हिंदी में भी लिखे होंगे क्वेश्चंस और वो इंग्लिश में भी लिखे होंगे। जैसे ये इंस्ट्रक्शंस भी हैं, हिंदी में भी थी और इंग्लिश में भी हैं। चलिए चलते हैं पेपर के अंदर। सबसे पहले पढ़ते हैं पार्ट ए आपका। पार्ट ए में देखिए पहला क्वेश्चन है आपका तीन नंबर का है और उसके अंदर इंटरनल चॉइस है, distinguish between accounting concepts and accounting standards या write a note on matching concept. इन दोनों में से आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। ये क्वेश्चन है आपका तीन नंबर का। उसके बाद चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। ये है आपका रिसीट एंड पे, पेमेंट अकाउंट, इस क्वेश्चन में गिवन है। आपका एक चैप्टर है non profit organisation, second question उससे आया हुआ है, रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट, ये पूरा की पूरा गिवन है, ठीक है। और एक एडजस्टमेंट दे रखी है, इससे आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है। ये क्वेश्चन तेरह नंबर का है, सेकंड क्वेश्चन। और इस क्वेश्चन के साथ आपको चॉइस मिली हुई है कि ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है आपको और कुछ नीचे एडजस्टमेंट दे रखी है, उससे आपको trading and P and L account बनाना है। ये देखिए, ये सारी एडजस्टमेंट दे रखी है इस क्वेश्चन में। तो सेकंड क्वेश्चन में एनपीओ और आपका फाइनल अकाउंट, इन दोनों चैप्टर्स के क्वेश्चंस के बीच में चॉइस आई है और क्वेश्चन है आपका तेरह नंबर का। ठीक है, ये आपका सेकंड क्वेश्चन हो गया। ये देखिए हिंदी में भी गिवन है, पूरा की पूरा क्वेश्चन हिंदी में भी गिवन है ये। इसके बाद अगर हम बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की, आपका थर्ड क्वेश्चन ये देखिए, ये पहला क्वेश्चन आया हुआ है डेप्रिसिएशन का। ठीक है, डेप्रिसिएशन वाले चैप्टर का क्वेश्चन है। इसके साथ ये देखिए थर्ड क्वेश्चन में ए पार्ट है आठ नंबर का, ये न्यूमेरिकल पोर्शन है, और पाँच नंबर इन्होंने डाल दिया थ्योरी का, difference between periodic and perpetual inventory record systems. और और पार्ट में इन्होंने डाला है आपका डेप्रिसिएशन का क्वेश्चन आठ नंबर का, और बी पार्ट इसमें न्यूमेरिकल का है, ये इन्वेंट्री कंट्रोल वाले चैप्टर से है। तो ऐसे ही थर्ड क्वेश्चन भी आपका हो गया तेरह नंबर का, और फिर ये हिंदी में आपको पूरा की पूरा क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दिया इन्होंने। ठीक है, आगे चलें, अगर हम फोर्थ क्वेश्चन की बात करें, फोर्थ क्वेश्चन है आपका हायर परचेज से। ठीक है, इंस्टॉलमेंट्स के ऊपर कुछ क्वेश्चन है ये, मोहन परचेज मोटर कार्स, उसने इंस्टॉलमेंट्स पे कुछ परचेज करा। देन ये पूरा की पूरा क्वेश्चन है आपको हायर परचेज अकाउंट बनाना है इसके अंदर आपको दोनों पार्टीज़ की बुक्स में। ये टेन मार्क्स का आया हुआ है और बी पार्ट में आपसे थ्योरी पूछी है, salient features of an operating lease, ये तेरह नंबर का हो गया। और इसके और पार्ट में देखिए हायर परचेज का ही क्वेश्चन है और दस नंबर का न्यूमेरिकल आया है और तीन नंबर की उसमें थ्योरी पूछी है, salient features of financial lease. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका हो गया पूरा तेरह नंबर का। और नीचे देखेंगे तो ये आपसे हिंदी में बताया गया है, पूरा क्वेश्चन आपको हिंदी में शो किया गया है। पांचवें क्वेश्चन पे आएंगे तो ये ब्रांच अकाउंट वाला जो चैप्टर है आपका ब्रांच accounting, वहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तीन चीज़ें इसमें बनानी है, branch stock, branch debtor, branch adjustment account, ठीक है, and branch P and L account, stock reserve account. चार चीज़ें पूछी हैं, पांच चीज़ें रदर इस क्वेश्चन के अंदर जो आपको प्रिपेयर करनी है, ये डिटेल मेंशन है। और पार्ट में भी ब्रांच का ही क्वेश्चन है इस क्वेश्चन में। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, ये आठ नंबर का क्वेश्चन दिया है। इसके बी पार्ट में आपसे डिपार्टमेंटल accounting का एक चैप्टर है, उसका क्वेश्चन डाल दिया है इसके बी पार्ट में, ये आप देख लीजिए इस तरीके से। और उसके बाद ये पूरा की पूरा क्वेश्चन हिंदी में, ठीक है। एंड uh, अब हम आगे पार्ट बी के अंदर, तो पार्ट ए था जो आपका वो था 55 मार्क्स का। अब पार्ट बी के अंदर चलते हैं। पार्ट बी आपका 20 नंबर का, इसमें पहला क्वेश्चन दे रखा है सिक्स क्वेश्चन पार्ट ए, उसका पांच नंबर का क्वेश्चन है, explain the rules laid down in leading case of Garner versus Murray and explain situations when these rules can not be applied. और इसका जो बी पार्ट है उसमें आपको एक बैलेंस शीट गिवन है और it is decided to dissolve the firm. ये आपका डिसोल्यूशन वाले चैप्टर से क्वेश्चन है।
ये पूरी डिटेल दे रखी है इस क्वेश्चन की, ठीक है। प्रिपेयर नेसेसरी लेजर अकाउंट्स, ये क्वेश्चन आपका पंद्रह नंबर का, तो पंद्रह नंबर का न्यूमेरिकल और पाँच नंबर की आपकी थी इसमें थ्योरी, तो हो गया बीस नंबर का। और इसी क्वेश्चन के और पार्ट में अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर भी आपसे आ, ये आपका डिसोल्यूशन का ही क्वेश्चन है ए पार्ट में। There are two partners A B sharing profits and इसमें आपको प्रिपेयर करना है statement showing distribution of cash between partners applying proportionate capital method of piecemeal distribution, ये क्वेश्चन आ गया। और इसके बी पार्ट में आ, फिर एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, ठीक है, इस तरीके से डिटेल दे रखी है। और ये भी आपका डिसोल्यूशन का ही क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको दिया हुआ है prepare necessary ledger accounts to close the books of the firm. उसके बाद ये आपका क्वेश्चन हिंदी में दे दिया उन्होंने, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास पार्ट ए और पार्ट बी हो गया, ठीक है। दोनों पार्ट आपको अटेम्प्ट करने हैं। पार्ट ए पचपन नंबर का था और पार्ट बी आपका बीस नंबर का है, और दोनों ही पार्ट के अंदर हर क्वेश्चन में इंटरनल चॉइस थी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका financial accounting वाले सब्जेक्ट का पेपर आता है। TELEGRAM चैनल जो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, बिकॉज मैं ये पीडीएफ वहाँ पर अपलोड कर दूंगा ताकि आप लोगों की हेल्प हो जाए कि प्रीवियस ईयर में क्या पैटर्न रहता है पेपर का और उसके हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकें। और यहाँ पर एक चीज़ आपने और देख ली कि कौन-कौन से क्वेश्चंस किस किस टाइप के, किस किस चैप्टर से क्वेश्चंस नॉर्मली पूछे जाते हैं बीकॉम के अंदर financial accounting जो सब्जेक्ट है उसमें। तो वीडियो अच्छा लग रहा हो तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, बिकॉज uh, मैं हमेशा कहता हूँ शेयरिंग इज़ केयरिंग। तो आप ये शेयर करेंगे तो बहुत सारे लोगों की इससे मदद हो जाएगी। और चैनल को जल्दी से कर लेना सब्सक्राइब, बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके पास रेगुलर आती रहे। Thank you so much, see you in the next video.